Hello everyone, welcome back to my healthy channel. तो आज हम लेकर आए हैं घर में masala paneer आप कैसे बना सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका है इसे बनाना और बाज़ार से भी अच्छा आपका पनीर घर में बन सकता है अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमने पनीर बनाने के लिए दो केजी एकदम लो फैट का हम दूध लिए हैं। आप कोई भी दूध से पनीर बना सकते हैं, लेकिन हमें एकदम हेल्दी पनीर बनाना है तो हमने फैटी दूध का इस्तेमाल नहीं किया है। तो यहाँ पे हमने दो केजी दूध को गैस पे हम उबलने के लिए चढ़ा दिए हैं और एक उबाल जैसे ही दूध में आएगा हमें गैस को बंद कर देना है। तो अब हम दूध में उबाल आने देते हैं। करीब आपको पाँच से दस मिनट लग जाएंगे दो केजी दूध उबालने में। और ये देखिए दूध में उबाल आने ही वाला है और जैसे ही ये ऊपर दूध आएगा उसी स्टेज में हमें दूध को बंद कर देना है। और अब हम गैस को बंद कर दिए हैं और एक बार अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर लिए। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे हम यहाँ पे वन टीस्पून जीरा डाल रहे हैं, वन टीस्पून चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे और वन टीस्पून हम इसमें पेपर पाउडर डालेंगे। यहाँ हम इस क्रश कर लिए हैं कुछ पेपर को। और यहाँ पे वन टेबल स्पून हम हरी मिर्ची डाले हैं और दो टेबल स्पून हम यहाँ पे धनिया के पत्ते डाल दिए हैं। और यहाँ पे हम स्वाद के अकॉर्डिंग करीब टू टीस्पून हम नमक डाल दिए हैं और थोड़ा सा हम इसमें ब्लैक सॉल्ट भी ऐड किए हैं। बहुत ही चटपटा और बहुत ही सॉफ्ट पनीर बनता है और अच्छी तरह से हम इन्हें मिक्स कर लेंगे और इनके टेम्परेचर को थोड़ा सा हम लो करेंगे, उसके बाद हम इसे फाड़ेंगे। और करीब हम पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दिए थे और अब हम इसे फाड़ेंगे। तो दूध को फाड़ने के लिए हम विनेगर का यूज किए हैं और विनेगर में हम जितना विनेगर लिए हैं उतना ही इसमें हम पानी ऐड किए हैं। खाली विनेगर से कभी भी पनीर को मत बनाइएगा, नहीं तो आपका पनीर सॉफ्ट नहीं बनेगा, हार्ड हो जाएगा। और अब हम इसमें जो विनेगर वाला पानी है वो हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इन्हें हम मिक्स करते जाएंगे। कुछ ही देर में आप देखेंगे कि दूध फटना शुरू हो गया है और इसका पानी अलग और पनीर अलग हो जाएगा। ये देखिए दूध फट चुका है और हमारा पनीर अलग हो गया है और पानी अलग हो गया है। ये देखिए। तो चलिए अब हम इन्हें छान लेते हैं बस, और इसमें कुछ नहीं करना है। तो इन्हें हम छानने के लिए एक नीचे हम सबसे पहले बर्तन को लगाए हैं इस तरह का, और उसके ऊपर एक छन्नी लगा दिए हैं और एक यहाँ पे हमारे पास दुपट्टा था, वो हम इसके ऊपर रख दिए हैं। साफ़ दुपट्टा लीजिएगा और जो हम पनीर फाड़े हैं वो हम इसमें डाल देंगे और इसके ऊपर हम ठंडा पानी फिर से डालेंगे। अच्छी तरह से इसे धोइएगा, नहीं तो अगर आप ठीक से नहीं धोइएगा तो जो हम विनेगर डाले हैं उसका स्मेल रह जाएगा। तो ये जो पानी होता है इसे फेंकिएगा नहीं, इसे आप दाल में डालने में यूज कीजिएगा, सब्जी में यूज कर सकते हैं या फिर आटा सानने में इसे यूज कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से आप निचोड़ निचोड़ कर सारे पानी को पहले निकाल दीजिएगा। इस तरह से निकाल लेना है पानी को और अब हम इसे स्लैब पे ही एडजस्ट कर लेंगे। इस तरह से देखिए हम कैसे कर रहे हैं। एक फोल्ड हम इस तरह से पहले मोड़ लेंगे, थोड़ा टाइट मोड़ना है ताकि पनीर अपना राउंड शेप में आ जाए। इस तरह से करके इस पर कुछ भारी सामान रखना है, जैसे हमारे पास ये हमाम दस्ता है उसको हम रख दे रहे हैं, या फिर आप पानी भरकर किसी बड़े बर्तन में इसके ऊपर रख सकते हैं और इसे हम आधा आधा घंटा ऐसे ही छोड़ देंगे। आधा घंटा के बाद इसे हम निकालेंगे। तो इसे हम एक प्लेट में ले ले रहे हैं और ये देखिए कितना अच्छा हमारा पनीर घर में ही बन जाता है और बहुत अच्छा सॉफ्ट बनता है पनीर। हम कभी भी बाज़ार से पनीर नहीं खरीदते हैं। तो देखिए कितना अच्छा पनीर बना है। तो ये लीजिए हमारा homemade masala paneer मिनटों में बन के तैयार हो गया है। और अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे अगर न्यू है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो हम लोग अपलोड करें सबसे पहले आप लोग तक पहुँचे। तो इस पनीर से तो हम हेल्दी पनीर रोल बनाने वाले हैं। अगले वीडियो में हम यही शेयर करेंगे, वो भी बहुत ही हेल्दी तरीके से हम बनाएंगे पनीर रोल। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये हमारा स्पॉन्जी पनीर कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.